तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपके एग्जाम जो है इस बार mcq होने हैं, तो Ndt के यानी Non Destructive Testing के multiple choice questions लेकर आए हैं हम, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही क्वेश्चन जो है इनमें से 50% क्वेश्चन ऐसे हैं जो पिछले साल एग्जाम में पूछे गए थे और इसी वीडियो में से जो है आपके लगभग 40 या 50% क्वेश्चन आने हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना, आपके काफ़ी सारे अच्छे नंबर आ सकते हैं। तो mcq Ndt के पहला क्वेश्चन है, in which type of the test the capillary action principle is used, यानी कि किस टाइप के टेस्ट में कैपिलरी एक्शन प्रिंसिपल यूज होता है। तो उसका राइट आंसर है डाई पेनिट्रेंट टेस्ट। तो सी वाला आंसर जो है इसका वो करेक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, non destructive testing is use to determine, यानी कि जो Non Destructive Testing है वो क्या बताने के लिए यूज होती है। तो वो बताने के लिए यूज होती है location of defects, chemical composition, corrosion of metal या ऑल ऑफ these. तो इसके जो तीनों हैं यही जो है इसके लिए यूज होती है। तो ऑल ऑफ these जो है इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद which among the following is not a type of non destructive testing, इनमें से कौन सा Ndt का टाइप नहीं है। तो इसका राइट आंसर है कंप्रेशन टेस्ट, यानी कि जो ए है वो इसका टाइप नहीं है। तो ए आंसर जो है आपका करेक्ट है। उसके बाद identify the type of destructive testing, तो Destructive Testing का टाइप इसमें आपको बताना है। तो इसका जो टाइप है वो है क्रीप टेस्ट, यानी सी वाला आंसर आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नेक्स्ट है, which among the following is the last step in magnetic particle test method, यानी कि लास्ट स्टेप क्या है मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट मेथड में। तो लास्ट स्टेप जो है वो आपका है डी मैग्नेटाइजेशन। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनमें से आपका डीमैग्नेटाइजेशन जो ऑप्शन करेक्ट है डी वाला, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true for ultrasonic test. Ultrasonic test के लिए कौन सा ऑप्शन जो है वो ट्रू है, ये तीन है या फिर ऑल ऑफ द अबव है। तो इसका राइट आंसर है equipment used for ultrasonic testing is portable. तो इसका जो ए आंसर है वो करेक्ट है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, during radiography test which region absorbs less radiation and transmits more. तो इसका राइट आंसर है A low density region. Next question, which test is use to determine dimension of any object. तो इसका राइट आंसर है ए एडी करंट टेस्ट। इसका सी आंसर जो है करेक्ट है, एडी करंट टेस्ट। नेक्स्ट है eddy current test is use to detect, यानी कि जो एडी करंट टेस्ट है वो क्या डिटेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव, यानी क्रैक्स, हार्डनेस, कंडक्टिविटी और ऑल ऑफ, ठीक है, इन तीनों को यूज़ करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है which test can be performed without skilled labour, यानी कि विदाउट स्किल्ड लेबर के लिए कौन सा जो है टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। इसका राइट आंसर है डाई पेनिट्रेट टेस्टिंग, यानी कि ए वाला आंसर जो है ए वो ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the first step involve in the process of preparation of test sample of material. तो कौन सा फर्स्ट स्टेप है इसमें, वो है बी फाइन ग्राइंडिंग। नेक्स्ट है which of the following compound is used for fine polishing. Fine polishing के लिए कौन सा कंपाउंड यूज होता है, वो होता है ए एल्यूमिनियम ऑक्साइड।
उसके बाद etching of specimen is done to achieve, यानी कि एचिंग ऑफ स्पेसिमेन जो होती है वो क्या अचीव करने के लिए की जाती है, तो वो की जाती है ए, यानी कि विजिबल ग्रेन बाउंड्री के लिए अचीव की जाती है। Equipment used for inspection of inside portion of hollow chamber और narrow tube is known as, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम सी बोर स्कोप। तो सी वाला आंसर जो है आपका वो ठीक है। Next question, which of the following property will be more in fine grain structure, यानी कि फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर में कौन सी जो है प्रॉपर्टी वो ज़्यादा है, तो वो है राइट आंसर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ए वाला आंसर जो है आपका राइट है, यानी कि ड्यूक्टिलिटी जो आंसर है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following property will be more in coarse grain structure, तो इसका राइट आंसर है ए, यानी कि डक्टिलिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following non destructive testing is used to detect change in composition of any material, तो इसका राइट आंसर है डी, रेडियोग्राफी। नेक्स्ट है which among the following is not a type of non destructive testing, यानी कि Non Destructive Testing का टाइप कौन सा नहीं है इसमें से, तो वो है कंप्रेशन टेस्ट, ए वाला आंसर आपका ठीक है। What is non destructive test, non destructive test क्या होता है, देखिए इसका ऑप्शन है ए वॉज ठीक है, non destructive test are the applications for detecting flaws and in materials without impairing their usefulness, तो ए आंसर जो है ठीक है, ये Non Destructive Testing की डेफिनेशन है। नेक्स्ट है which test is use to determine dimension of any object, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट की जो है डायमेंशन हम कैसे पता करते हैं, तो इसका राइट आंसर है सी, एडी करंट टेस्ट के द्वारा। नेक्स्ट है during radiography test which region absorbs less radiation and transmits more, तो इसका राइट आंसर है सी वाला, लो डेंसिटी रीजन। नेक्स्ट है which of the following statement is true for ultrasonic test, यानी कि अल्ट्रासोनिक टेस्ट के लिए इसमें से कौन सा ट्रू है, तो ए वाला जो है वो ट्रू है, equipment used for ultrasonic testing is portable, तो ए आंसर जो है ठीक है। Which among the following is the last step in magnetic particle test method, यानी कि जो आपका magnetic, magnetic particle test method होता है उसमें लास्ट स्टेप क्या है, तो उसमें लास्ट स्टेप है डी मैग्नेटाइजेशन, यानी कि सी वाला आंसर आपका ठीक है। In which type of the test the capillary action principle is used, यानी किस तरह का टेस्ट में कैपिलरी एक्शन प्रिंसिपल यूज होता है, तो वो है dye penetration, dye penetrant test, C वाला आंसर आपका ठीक है। Which test can be performed without skilled labour, तो इसका राइट आंसर है सी, डाई पेनिट्रेट टेस्ट। तो ये हमारे थे कुछ multiple choice question. इसका सेकंड पार्ट जो है वो अगली वीडियो में आएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की सभी वीडियो जो है आपको उसी चैनल पर मिलेंगे, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। Thank you.